ये निर्णय लेने से पहले jammu kashmir के लोगों से विचार विमर्श क्यों नहीं किया गया, उनसे पूछा क्यों नहीं गया?
हाँ, बड़ा भारी प्रश्न है कि क्या हम जब इलेक्शन देश में करवाते हैं तो जनता के बिना पूछे करवाते हैं? देश में जब प्रतिनिधि पार्लियामेंट के लिए चुने जाते हैं तो जनता से बिना पूछे चुने जाते हैं। हम जब संसद में बैठकर निर्णय लेते हैं तो जनता से हर बात पूछ कर लेते हैं। क्या हमारे संविधान में रायशुमारी की कोई व्यवस्था है? क्या हमारे संविधान में ऐसी कोई व्यवस्था है कि हम हर बात में जनता से पूछते हैं? We are the power used through the parliament. देखिए, जनता की जहां तक रायशुमारी की बात आप करते हैं ना कि जनता से पूछना चाहिए, जो आपका प्रश्न है, उसके लिए आपके सामने एक बड़ा निर्णय है, नागराज का जजमेंट है। सुप्रीम कोर्ट में तमिलनाडु का एक केस आया। हमारे यहाँ पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट में एक व्यवस्था है, उस व्यवस्था के तहत आ, कोई भी अगर क्रिमिनल है और उसके ऊपर कोई डिसीजन आ चुका है, दो साल से ऊपर की सज़ा है, तो उसको हम गवर्नर नहीं बना सकते या उसको कोई पोस्ट ऐसी नहीं दे सकते जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट। मुख्यमंत्री भी नहीं बना सकते, मंत्री भी नहीं बना सकते, पीपल रिप्रेजेंटेशन ही नहीं कर सकता। जयललिता की पार्टी ने चुनाव लड़ा, उनके ऊपर मुकदमे थे और डिसीजन हो चुका था, दो साल से ऊपर की सजा थी। वहाँ गवर्नर ने उनको इनवाइट कर लिया, वो मुख्यमंत्री बन गई। वो चैलेंज हो गया सुप्रीम कोर्ट, क्या इनको मुख्यमंत्री बनने का अधिकार है? सुप्रीम कोर्ट ने पूछा उनसे, तो वहाँ के अटॉर्नी जनरल ने जो जवाब दिया वो बड़ा खूबसूरत है, और उसका जवाब जो आ, सुप्रीम कोर्ट ने दिया उसको भी समझने की जरूरत पड़ती है। उन्होंने कहा साहब जनता चाहती है, जनता ने उनको जयललिता को वोट किया है और वोट करने की वजह से साहब भारत में डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी का मतलब ये होता है कि जनता उनको चाहती है, उनको मुख्यमंत्री बना दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने उसमें जवाब दिया।